आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है। Verbal Maths By Abhas Saini में आप सभी का स्वागत है। चार क्वेश्चन लेकर आया हूँ। आज ही जो की रिलीज हुई है, दो क्वेश्चन उसमें से उठाए हैं मैथ्स के और दो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर है रीजनिंग के। तो शुरुआत करेंगे पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन को पहले पढ़ते हैं कि पाँच कंसेक्यूटिव नंबर है, ठीक है। इसको थोड़ा और इसको बड़ा कर देते हैं, ठीक है, ओके। पाँच कंसेक्यूटिव नंबर है लेकिन पाँचों इवन है, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखे हुए हैं, सबसे बड़ा उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा, ठीक है। अगर 6 8 10 भी ऐड किया जाए टू द फर्स्ट सेकंड और थर्ड नंबर में, मतलब पहला जो भी नंबर था उसमें 6 ऐड कर दिया, दूसरा जो भी नंबर था 8 ऐड कर दिया, तीसरा जो भी नंबर था उसमें 10 ऐड कर दिया, और 13 ऐड किया जा रहा है लास्ट के दो नंबरों में, तो ठीक है, इसने बोला 13 is added each of the last two numbers. तो जो नया सम आ रहा है ना वो 120% है पुराने सम के, इनिशियली जो था। तो बताओ find the square of the second largest number of 5 number. बहुत ही आसान तरीके से बताएँगे, पहले आप देख लो, एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा मैं और दे देता हूं कि सवाल है क्या। सवाल कुछ ऐसा है कि अगर मान लो 5, यानी मान लो x minus four, x plus four से ले लेते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर में, x plus two, x, x minus two और x minus four, ऐसे पाँच नंबर है, ठीक है। हमें पता है पाँच नंबर है, इवन है, कंसेक्यूटिव है, एक के बाद एक, तो एवरेज ही है, ठीक है। तो सम क्या होता है? एवरेज इनटू नंबर। तो आपने बोला जो पाँच थे, यानी कि पहले अगर मैं आपको बताऊँ तो पहले जो भी सम था बाद में सम 20% से बढ़ गया। 120 का मतलब है 20% से बढ़ गया। तो 20% से तब बढ़ा जब इसके अंदर भी कुछ जुड़ा, इसके अंदर भी कुछ जुड़ा, इसके अंदर भी कुछ जुड़ा, इसके अंदर भी, इसके अंदर भी, और क्या जुड़ा? आपने बोला 20% की वैल्यू क्या है? 6 प्लस 8 प्लस 10, 24, 24 और 26, यानी 50। ये 50 क्या कैसे आया? क्योंकि 6 8 10 13 13 इन सबको जोड़ दिया, जिससे 100 से वो चीज 120% हो गई, यानी 20% की वैल्यू ये है, तो 100% की वैल्यू थी 250। यानी कि अगर मैं ओल्ड सम की बात करूँ तो ओल्ड सम था 250, तो एवरेज कितनी होगी? सम अपॉन एन, यानी आपने बोल दिया 250 बटे पांच यानी कि 50। और हमेशा मिडल नंबर एवरेज होती है, यानी x की वैल्यू 50 थी। आपसे बोला है जो सेकंड लार्जेस्ट नंबर है, जो सेकंड लार्जेस्ट नंबर था उसका स्क्वायर पूछा है, यानी कि सेकंड लार्जेस्ट नंबर ये है।
52 का स्क्वायर पूछा है, यानी 2704। एक बार और बताएंगे, सवाल समझिए ध्यान से। आपने बोला मान लो ये एक दो तीन चार पांच, पांच इवन नंबर है, ठीक है। आपने बोला मिडल वाली एवरेज होती है, मान लो एक्स एवरेज, ठीक है। इसमें भी कुछ जोड़ा, इसमें भी कुछ जोड़ा, इसमें भी कुछ जोड़ा, इसमें भी, यानी आप मान लो इसका सम था पहले सौ परसेंट और जब कुछ जोड़ दिया यानी आपने पचास जोड़ दिया था तो सम हो गया था बीस परसेंट फालतू, यानी कि न्यू सम जो आ गया था वो आ गया था एक सौ बीस परसेंट लिखा हुआ है, यानी बीस परसेंट की वैल्यू पचास है तो सौ परसेंट की वैल्यू ढाई सौ है, यानी जो ओल्ड सीरीज थी इनका सम ढाई सौ था, यानी कि अगर मैं मिड नंबर की बात करूं जो कि एवरेज है, एवरेज थी मेरी पचास, तो अगर हम नेक्स्ट नंबर यानी कि सेकंड लार्जेस्ट नंबर की बात करेंगे तो वो आएगा फिफ्टी टू, और फिफ्टी टू का स्क्वायर ही पूछा था two seven zero four. I hope कि मजा आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल देखो, सवाल पढ़ते हैं पहले। अशोक है और कौशिक दोनों मिलके काम करते हैं और वो काम बीस दिन में हो जाता है, ओके। लेकिन अगर अशोक अकेला आधा काम करता है और उसके बाद कौशिक भी बचा हुआ आधा काम करता है तो काम 45 डेज में होता है, ठीक है। तो बताओ अशोक को कितना टाइम लगेगा अगर वो अकेले काम करता है, और ये मान लीजिए कि कौशिक ज्यादा एफिशिएंट है अशोक से, मतलब कौशिक एक दिन में ज्यादा काम करता है एज कंपेयर टू अशोक। हमने बोला ठीक है। सबसे पहले मेरे को एक बात बताइए, अगर मैंने मान लिया लेट वर्क, वर्क मान लो ट्वेंटी का कोई भी मल्टीपल ले लेता हूं मैं, और फोर्टी फाइव इंटू ट्वेंटी, आप ऐसे मान लो, आप मान लो कि वर्क है मेरा एक सौ अस्सी यूनिट, ठीक है। तो अगर आप बीस दिन में कर लेते हो, यानी कि अब मेरे को मालूम है एफिशिएंसी क्या होती है, वर्क अपॉन टाइम, तो वर्क एक सौ अस्सी माना था और टाइम ट्वेंटी यानी कि नाइन, यानी कि ये जो एफिशिएंसी है नाइन, इसके अंदर एफिशिएंसी ऑफ अशोक भी शामिल है और एफिशिएंसी ऑफ कौशिक भी शामिल है, यानी दोनों मिलके एक दिन में नौ यूनिट काम करते हैं अकॉर्डिंग टू जो हमने लेट किया उसके हिसाब से, ठीक है। अब आपने बोला कि नेक्स्ट क्या बोल रहा है कि अगर आधा काम एक सौ अस्सी में से मान लो आधा काम कौशिक ने किया, मान लो आधा काम कौशिक की एफिशिएंसी है ई के और आधा काम अशोक ने किया, इसकी एफिशिएंसी मान लो ई ए, तो काम 45 में हो रहा है। और मुझे मालूम है कि कौशिक की जो एफिशिएंसी है यानी ई के ग्रेटर होना चाहिए ई ए से, तो आप बोलोगे 9 है ना, तो चार चार साढ़े चार साढ़े चार तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ब्रेक करो, 45 लाना है। तो आपने बोला मान लो इसको मान लेते हैं 6 और इसको मान लेते हैं 3, तो यहां पर आपका आ गया 6, इसको कर दो 30 और ये आपका आ गया 15, हो गया सॉल्व। यानी कि मैं बिना इक्वेशन सॉल्व करे भी कर सकता हूं और ऐसे ही करते हैं मैक्सिमम बच्चे, आपको पता होगा कि अगर मैं ई ए की बात कर रहा हूं तो उसकी एफिशिएंसी 3 थी और कौशिक की बात कर रहा हूं उसकी एफिशिएंसी थी 6 और बात बैठ गई। अब इसने पूछा क्या है, इसने बोला कि बताओ कितना टाइम लगेगा कंप्लीट काम करने में अशोक को, तो वर्क कितना है 180 और अशोक की एफिशिएंसी कितनी है 3, यानी 60 डेज। तो ये दूसरा क्वेश्चन था, दोबारा से बताते हैं। देखो ऐसा होता है, हमने कुछ भी लेट कर लिया, मैंने मान लिया, मान लो मैं 90 भी लेट कर सकता था, ठीक है, मैंने 20 और मैंने ले लिया 20 दिन में कंप्लीट हो रहा है, तो मैंने लेट कर लिया था कि 180 यूनिट वर्क था, तो 180 डिवाइडेड बाय 20 यानी 9 जो है दोनों की एफिशिएंसी, और मैंने 6 और 3 में तोड़ी। ऐसा क्यों तोड़ा? क्योंकि मुझे पता था कि जो आधा काम है, यानी आधा काम एक ने किया, आधा काम दूसरे ने किया और 45 लाना था। तो आपको पता चल गया कि कौशिक की एफिशिएंसी, कौशिक एक दिन में 6 यूनिट काम कर रहा है और अशोक एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहा है, और अशोक को 180 यूनिट काम करना है, तो आप तुरंत बोलोगे 60 दिन लग जाएंगे भाई साहब, ठीक है। बताना कमेंट सेक्शन में कि ये दोनों क्वेश्चन सॉल्व हुए या नहीं हुए। क्वेश्चन नंबर 1 हुआ या नहीं हुआ और कितना टाइम लगा, अगर नहीं हुआ तो रीजन लिखो। क्वेश्चन नंबर 2 हो गया, कितना टाइम लगा, नहीं हुआ तो रीजन लिखो। अब मैं बात कर रहा हूं रीजनिंग की। रीजनिंग के तो पैटर्न नोट करते हुए चलो। रीजनिंग की आपके पास एक छोटी सी कॉपी होनी चाहिए जिसके अंदर पैटर्न होने चाहिए, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है, आपने बोला सी 3 है, बी का 2 है और एफ का 6 है और इधर से मुझे लाना है 9, तो आपने बोला 3 इंटू छः डिवाइडेड बाय 2 कर दो तो 9 आ गया। यानी कि मैंने बोल दिया कि अगर C into F divided by B कर दूंगा तो 9। सिमिलरली आप बोलोगे J into T divided by Y कर दो, J की वैल्यू 10, T की वैल्यू 20, Y की वैल्यू 25, 208, तो 8 की वैल्यू होती है H।
नेक्स्ट, तो ये हुआ या नहीं हुआ, सच बोलना है कमेंट सेक्शन में। एक और ऑड वन कौन सा है, आपने बोला तेईस का स्क्वायर 529 माइनस तेईस कर दो 506, ठीक है ये आ गया। सत्रह का स्क्वायर 289 माइनस सत्रह कर दो, तो आपने बोला दो और सात टू सेवेंटी टू, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। थर्टी वन का स्क्वायर nine sixty one minus thirty one nine thirty, nineteen का स्क्वायर three sixty one minus nineteen, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं आएगा, यानी ये ऑड है, डी ऑड है, बाकी सब गलत, मतलब बाकी सब तो फॉलो कर रहे हैं, डी आंसर है। तो ये आपकी ShortVideo थी आज की, ठीक है, और आई होप कि आपको बहुत पसंद आई होगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका आउटपुट तब पता चलता है जब पेपर देकर आते हैं, तब समझ में आता है। जो बच्चे ऑलरेडी जानते हैं ये बात, उनको पता है, इसलिए वो कंसिस्टेंट बने हुए हैं। जो बच्चे इसको हल्के में ले रहे हैं उनके लिए बोल रहा हूँ, हल्के में मत लेना, चाहे आप पेड स्टूडेंट हैं, चाहे आप यूट्यूब वाले स्टूडेंट हैं, अपनी सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो भी, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। चलिए, thank you so much session dismiss. I hope आपको पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में बताना, अच्छा लगता है पढ़ के। धन्यवाद।